राश्ट्री और अंतराश्ट्री निक्ती जनवरी से जून 2022 तक अपडेटिड काफी जादा important topic है अगर आप किसी भी exam की त्यारी कर रहे हो तो friends वो सभी question जो आपके exam के लिए important रह सकते हैं वो सभी मैं इस video में आपके लिए लेकर आया हूँ और मैंने सभी question selected और important लिए हैं तो अगर आप किसी भी exam की त्यारी कर रहे हो ये video आपके लिए काफी useful रहने वाली है और यकीन मानिए friends इस topic से हर एक exam में question पूछे जाते हैं तो चलिए video को शुरू करते हैं हमारे first question से हमारा पहला question है के अंदर ये प्रतियक्ष कर बोड यानि CBDT के नई अध्यक्ष कौन बने हैं सही answer है option B नितिन गुपता तो नितिन गुपता CBDT के नई अध्यक्ष बने हैं अब मैं आपको CBDT के बारे में information देता हूँ इसका full form है Central Board of Direct Taxes के अंदर ये प्रतियक्ष कर बोड वित मंत्राले में राजसाव विवाग का एक हिस्सा है इसकी स्थापना 1 जनवरी 1964 में हुई है मुख्याले इसका नई देली में है अगला कोशन महराश्ट के नए मुख्य मंत्री कौन बने हैं सई आंसर है option B एकना छिंदे तो एकना छिंदे महराश्ट के नए मुख्य मंत्री बने हैं ये आपको याद रखने हैं अब मैं आपको महराश्ट राज्य के बारे में information देता हूँ इसकी राजधानी मुंबई है, महराष्ट के गवर्नर है भगत सिंग कोशारी, महराष्ट के मुखे नाय देश है दिपंकर दत्ता, ये information आपको याद रखनी है अगला कोशन, इसराइल के चोध्मे प्रधानमंतरी कौन बने है, सई आंसर है, आप्ष्छन C, येर लेपिड, तो येर लेपिड इसराइल के चोध्मे प्रधानमंतरी बने है अब मैं आपको इस्राइल देश के बारे में information देता हूँ इस्राइल एशिया महदीप मिस्ते थे इस्राइल की राजदानी जेरू सिलेम है इस्राइल की मुद्रा है इस्राइली शेकेल इस्राइल के राश्रपती है इसाग हर्जोग ये आपको याद रखना है राश्री जांच एजनसी NIA के नई महानिदेशक कौन बने है सई आंसर है option A दिनकर गुपता तो दिनकर गुपता NIA के नई महानिदेशक बने है NIA का full form है National Investigation Agency हिंदी में से राश्री जांच एजनसी केते हैं इसकी स्थापना 2009 में हुई है मुख्याले इसका नई देली में है अगला कोशन अंतराश्री भारतोलन महासंग IWF के नई अध्यक्ष कौन बने है सई आंसर है option D मुहमद हसन जलूद तो मुहमद हसन जलूद IWF के नई अध्यक्ष बने है IWF का फुल फॉर्म है International Weight Lifting Federation हिंदी में से अंतराश्री भारतोलन महासंग कहते हैं इसकी स्थापना 1905 में हुई है मुख्याले इसका बुड़ापेस्ट हंगरी में है अगला कोशन खूफी एजनसी Research and Analysis Wing रो के फिर से प्रमुख कौन बने है सही आंसर है Option D सामन्त कुमार गोयल तो सामन्त कुमार गोयल रो के फिर से प्रमुख बने है रो का फॉल फॉर्म है Friends Research and Analysis Wing इसकी स्थापना 21 सितंबर 1968 में हुई है मुख्याले इसका नई दिली में है यह आपको याद रखना है अगला कोशन हमारा संयुक्त राष्ट यानि UN में भारत की अगली स्थाई प्रतिनिदी के रूप में किसे नुक्त किया गया है सही आंसर है Option A रुचिरा कमबोज तो रुचिरा कमबोज को UN में भारत की अगली स्थाई प्रतिनिदी के रूप में नुक्त किया गया है अब मैं आपको UN के बारे में information देता हूँ, इसका full form है United Nations, हिंदी में से संयुक्त राष्ट कहते हैं, इसकी स्थापना 24 अक्तूबर 1945 में हुई है, मुख्याले इसका New York USA में है, UN के सदस्य देश हैं 193 में, अध्यक्ष है UN के Antonio Guterres, ये आपको याद रखना है Next question, Federation of International Cricketers Association की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है, सई answer है, option A, Lisa Stalekar, ये आपको याद रखना है Important point से जान लेते हैं, भारती मूल की महान, Australia Cricketer, Lisa Stalekar, Federation of International Cricketers Association की पहली महिला अध्यक्ष बनी है FICA का full form है, Federation of International Cricketers Association, इसकी स्थापना 1998 में हुई है, ये आपको याद रखना है Next question, Columbia के नई राश्रपती कौन बने है, सई answer है, option B, Gustavo Petro, तो Gustavo Petro, Columbia के नई राश्रपती बने है अब मैं आपको Columbia देश के बारे में information देता हूँ, Columbia दक्षणी अमरीका महादूइप के उत्तर पस्चिम इस्तित एक देश है, इसकी राश्धानी बोगोटा है, और मुद्रा है इसकी पेसो, ये आपको याद रखना है Friends, अगर आपको हमारी वीडियो का content और quality अच्छी लगी है, तो इसे like जरूर करें और अपने friends के साथ share भी जरूर करें Next question है, देली उच नयायले के 31 में मुखे नयधीश कौन बने है सही answer है, option C, सतीश चंद्र तो सतीश चंद्र देली उच नयायले के 31 में मुखे नयधीश बने है अगला question, दूर संचार सेवा company Reliance जीओ के नई अध्यक्ष कौन बने है सही answer है, option C, आकाश अंबानी तो आकाश अंबानी Reliance जीओ के नई अध्यक्ष बने है Reliance जीओ के स्थापना फ्रेंट्स 15 फर्वरी 2007 में हुई है मुख्याले इसका मुंबई महाराष्ट में है और संस्थापक है Reliance जीओ के मुकेश अंबानी ये भी आपको पता होना चाहिए अगला question, सुमालिया के नई प्रधानमंत्री कौन बने है सही answer है option B हमजा अब्दी बर्रे तो हमजा अब्दी बर्रे सुमालिया के नई प्रधानमंत्री बने है हम आपको सुमालिया देश के बारे में information देता हूँ सुमालिया अफ्रीका महादीप में इस्तित है सुमालिया की राजधानी मुगादीशू है सुमालिया की मुद्रा है, सुमालिया शीलिंग, सुमालिया के राश्रपती है, हसन शेक, महमूद, यह आपको याद रखना है अगला कोशन, उत्तर कोरिया की पहली महिला विदेश मंतरी कौन बनी है? सई answer है option A ậy, तो चो सन हुई उत्तर कोरिया की पहली महिला विदेश मंत्री बने है अब मैं आपको उत्तर कोरिया देश के बारे में بتाता हूँ उत्तर कोरिया एशिया महादुईप में स्थित है उत्तर कोरिया की राजधानी प्योंग यांग है उत्तर कोरिया की मुद्रा है उत्तर कोरिया इवान उत्तर कोरिया के राश्रपती है किम योंग उन अगला कोशन नागरिक उडियन सुरक्षा ब्यूरो BCAS के नई महानी देश्य कौन बने है सई आंसर है आप्शन A जुल्फीकार हसन BCAS का फुल फॉर्म है Bureau of Civil Aviation Security हिंदी में से नागरिक उडियन सुरक्षा ब्यूरो कहते हैं इसकी स्थापना जनवरी 1978 में हुई है मुख्यालेज का नई देली में है अगला कोशन सशस्तर सीमा बल SSB के नई महानी देश्य कौन बने है सई आंसर है आप्शन B SL थायोसेन SSB के नई महानी देश्य के नई महानी देश्य कौन बने है तो राजेश गेरा NIC के महानी देश्य कौन बने है राश्री सूचना विज्यान के इंदर इलेक्ट्रोनिक्स और सूचना प्रद्योगी मंत्राले के तहत एक भारत सरकार का संगठन है इसकी स्थापना फ्रेंट्स 1976 में हुई है मुख्याले इसका नई देली में है AI का फुल फॉर्म है International Aluminium Institute मुख्याले इसका लंदन इंग्लेंड में है नेक्स्ट कुशन अलबानिया के नौमे राश्रपती कौन बने है सई आंसर है option C बजराम वेगस तो बजराम वेगस अलबानिया के नौमे राश्रपती बने है अब मैं आपको Albania देश के बारे में information देता हूँ Albania Europe महदवीप में इस्थित है Albania की राश्दानी तिराना है Albania की मुद्र है Albania ही लेक Albania के प्रदान्वंतर है एदी रामा यह आपको याद रखना है अगला कोशन Cellular Operators Association of India COAI के नई अध्यक्ष कौन बने है सई आंसर है option B प्रमोद के मित्तल COAI का full form reference Cellular Operators Association of India इसकी स्थापना 1995 में हुई है मुख्याल ले इसका नई देली में है अगला question भारती प्रेस परिशद PCI की नई अध्यक्ष कौन बने है सई आंसर है option C रंजना प्रकाश देसाई PCI का full form है Press Council of India हिंदी में से भारती प्रेस परिशद कहते है इसकी स्थापना 4 जुलाई 1966 में हुई है मुख्याल ले इसका नई देली में है अगला question भारत के सबसे बड़े सरकारी बैंक State Bank of India के नई प्रबंद निदेशक कौन बने है सई आंसर है option A आलो कुमार चोधरी तो आलो कुमार चोधरी SBI के नई प्रबंद निदेशक बने है SBI का full form है State Bank of India इसकी स्थापना 1 जुलाई 1955 में हुई है मुख्याल ले इसका मंबई में है पुराना नाम था SBI का Imperial Bank of India यह आपको याद रखना है अध्यक्षय है इसके वर्तमान में दिनेश कुमार खारा टैग लाइन है SBI की The Banker to Every Indian अगला कॉशन पंजाब एंड सिंद बैंक के नए MD और CEO कौन बने है सई आंसर है option A स्वरूप कुमार साह पंजाब एंड सिंद बैंक के बारे में अब आपको information देता हूँ इसकी स्थापना 24 जून 1908 में हुई है मुख्याले इसका नई देली में है टैग लाइन है इसकी Where service is a way of life Next question Social media company Meta ने किसे अपना नया मुख्य परिचालन अधिकारी CW नुक्त किया है सई आंसर है option B Xavier Oliver को Meta के बारे में आपको information देता हूँ Meta Facebook का नया नाम है यह आपको याद रखना है यह एक social media company है इसकी स्थापना 2004 में हुई है मुख्याले इसका California USA में है CEO है इसके Mark Zuckerberg Next question Antaraashtri Mudra Kosh IMF ने किस भारती को Asia और प्रशान भिवाग के नई निदेशक के रूप में निउक्त किया है सई आंसर है option D Krishan Shree Nivasan IMF के बारे में आपको information देता हूँ इसका full form है International Monetary Fund Hindi में से Antaraashtri Mudra Kosh कहते हैं इसकी स्थापना 27 December 1945 में हुई है मुख्याले इसका Washington D.C. USA में है सदस्य देश हैं इसके 190 अध्यक्ष हैं इसके Crystalina Zorziva यह आपको याद रखना है अगला कोशन भारती खूफी एजंसी Intelligence Bureau IB के नई निदेशक कौन बने है सई आंसर है option C तपन कुमार डेका IB का full form है Intelligence Bureau इसके स्थापना 1887 में हुई है मुख्याले इसका नई देली में है अगला कोशन India International Center IIC के नई अध्यक्ष कौन बने है सई आंसर है option D शाम सरन IIC का full form है India International Center इसके स्थापना 1962 में हुई है और मुख्याले इसका नई देली में है अगला कोशन नीती आयोग के नए CEO कौन बने है काफी important question है सईया answer है option A परमेश्वरन आयर तो परमेश्वरन आयर नीती आयोग के नए CEO बने है नीती आयोग का full form है National Institution for Transforming India हिंदी में से राश्ट्री भारत परिवर्तन संस्तान कहते है इसकी स्थापना 1 जनवरी 2015 में हुई है मुख्याले इसका नई देली में है अध्यक्षय निती आयोग के नरेंदर मोदी और उपाध्यक्षय सुमन के बेरी next question हिमाचल परदेश उच नयायले के 27 वे मुख्य नयायधिश कौन बने है सई answer है option A next question अखिल भारतिय फुटबॉल महासंग की सलाकार समिती के नई अध्यक्ष कौन बने है सई answer है option A रंजीत बजाच AIFF का फुल फोर्म है All India Football Federation इसकी स्थापना 23 जून 1937 में हुई है मुख्याले इसका नई देली में है अगला question New Development Bank NDB ने भारत के गुजरात International Finance Tech City में अपने क्षितरी कारयाले का पहला महानिदेशक किसे नियुक्त किया है सई answer है option D DJ Pandian को NDB का फुल फोर्म है New Development Bank इसकी स्थापना 15 जूलाई 2014 में हुई है मुख्याले इसका शेंगाई चीन में है अध्यक्ष है इसके Marcos, Prado, Trizo यह आपको याद रखना है अगला कोशन संयुक्त राष्ट की अवर महा सचिव नियुक्त होने वाली बंगलादेश की पहली महिला राजनेग कौन बने है सई answer है option B रबाव फातिमा अगला कोशन करनाटेक के नए लोका युक्त कौन बने है सई answer है option A BS पाटिल अगला कोशन रक्षाक शेत्र के सारजनिक उपक्रम Garden Reach Shipbuilders and Engineers Limited के नए अध्यक्ष और प्रबंद निदेशक कौन बने है सई answer है option D PR हरी GRSE का फिलफो में Garden Reach Shipbuilders and Engineers इसकी स्थापना 1884 में हुई है मुख्याले इसका कॉलकता पस्चिम बंगाल में है अगला कोशन RBL Bank के नए MD&CEO कौन बने है सई answer है option C R Subramanye Kumar RBL Bank की स्थापना फ्रेंट्स 1943 में हुई है मुख्याले इसका Mumbai महाराष्ट में है RBL Bank की tagline है अपनों का bank अगला कोशन महात्मा गांधी राश्री ग्रामीन रोजगार गरिंटी योजना MG निरेगा के नए लोगपाल के रूप में किसे निक्त किया गया है सई answer है option B N.J. ओजहा को अगला कोशन Union Bank of India की नए MD&CEO कौन बनी है सई answer है option B A.Money makes lie Union Bank of India के बारे में जा लेते हैं इसकी स्थापना 11 November 1919 में हुई है मुख्याले इसका मुंबई में है tagline है इसकी Good people to bank with अगला कोशन जम्मू कश्मीर लोग सेवा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं सई answer है option C Satish Chandra जम्मू कश्मीर के बारे में जा लेते हैं जम्मू कश्मीर एक केंदर शासित प्रदेश है जम्मू कश्मीर पहले राजे था लेकिन अनुछेद 370 खतम होने के बाद अब केंदर शासित प्रदेश बन गया है जम्मू कश्मीर की राजदानी दो है जम्मू शीत कालीन के लिए है और श्री नगर ग्रिश्म कालीन समय के लिए है जम्मू के उपराज्य पाल है मनोज सिना ये भी आपको याद रखना है अगला कोशन भारती अलम्पिक संग IOA के नए कारेवाहक अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है option A अनिल खना अगला कोशन India Debt Resolution Company Limited के नए प्रमुक कौन बने है सही आंसर है option D अविनाश कुल करने अगला कोशन है अमेरिका के राश्रोपती जो बाइडन ने किस भारती अमरीकी को अमरीकी रक्षा मुख्याले Pentagon के Defense for Acquisition and Sustainment के उप अवर सच्चिव के पद के लिए नामित किया है सही आंसर है option A राधा आयंगर प्लम को अगला कोशन रोडरिगो चाव्स किस देश के नए राश्रोपती बने है सही आंसर है option A कोस्टारिका के अब मैं आपको कोस्टारिका के बारे में information देता हूँ कोस्टारिका उत्तर अमेरिका महादवीप में स्थित है कोस्टारिका की राजधानी है सान जोस कोस्टारिका की मुद्रह है कोस्टारिकन कलोन अगला कोशन देली के 22 में उप राजेपाल कौन बने है सही आंसर है option A विने कुमार सकसेन अगला कोशन अमेरिका की खूफिया एजंसी Central Intelligence Agency ने भारतिय मूल के किस व्यक्ति को अपना पहला मुख्य प्रदियोग की अधिकारी CTO नियुक्त किया है सही आंसर है option A, नन मूल चंदानी को important point से जान लेते हैं CIA का फलफोम है Central Intelligence Agency इसकी स्थापना 26 जुलाई 1947 में हुई है मुख्याले इसका Langley अमेरिका में है निदेशक है इसके William J. Burns next question अंतराश्री Boxing Association IBA की अथलीट समिती की नई अधियक्ष कौन बनी है सही आंसर है option D लवलीना वर्गोहिन IBA का फलफोम है International Boxing Association हिंदी में से अंतराश्री Boxing Association कहते हैं पूरे विश में Boxing के खेल को IBA regulate करता है इसकी स्थापना 1946 में हुई है मुख्याले इसका Switzerland के लिज़ाने में है अधियक्ष है इसके उमर नर्जोविच क्रेमलेफ अगला कोशन विश्व स्वास्ते संगठन WHO के फिर से महानी देशक कौन बने हैं सई आंसर है आप्शन ए Tedros Adhanom WHO का फुल्फों में World Health Organization इसकी स्थापना 7 April 1948 में हुई है मुख्याले इसका जैनेवा स्विजलेंड में है महानी देशक हैं इसके Tedros Adhanom ये आपको याद रखना है WHO के वर्तमान में सदसे देश हैं 194 WHO का दक्षिन पूर्व एशिया का मुख्याले नई देली में है ये भी आपको याद रखना है Next question भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं सई आंसर है Option B Rajiv Kumar तो Rajiv Kumar भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं Rajiv Kumar भारत के 25 में मुख्य चुनाव आयुक्त बने है ECI का फुल फूम है Election Commissioner of India Hindi में सिव भारत निर्वाचन आयुक्त कहते हैं इसकी स्थाबना 25 जनवरी 1950 में हुई है इसलिए 25 जनवरी को राश्ट्री मतदाता दिवस बनाये जाता है और इसका मुख्याले नई देली में है अगला कोशन दक्षिन कोरिया के नए राश्ट्रपती कौन बने है सई आंसर है Option A यूनसुक इयोल तो यूनसुक इयोल दक्षिन कोरिया के नए राश्ट्रपती बने है दक्षिन कोरिया के बारे में जा लेते हैं दक्षिन कोरिया के राजधानी सियोल है दक्षिन कोरिया की मुद्रा है दक्षिन कोरियाई वान अगला कोशन National Association of Software and Services Companies यानि NASCOM के नई अध्यक्ष कौन बने है सही या आंसर है Option A Krishnan Ramanujam NASCOM का फुल फॉम है National Association of Software and Services Companies इसके स्थापना 1 March 1988 में होई है मुख्याले इसका नई देली में है अगला कोशन सर्बिया के राश्रपती कौन बने है सही या आंसर है Option A Alexander Vusik तो Alexander Vusik सर्बिया के राश्रपती बने है सर्बिया देश के बारे में बापको information देता हूँ सर्बिया योरोप महदी मिस्तित है सर्बिया की राजदानी बेल ग्रेड है सर्बिया की मुद्र है सर्बिया दिनार सर्बिया के प्रधान मंत्री है एना वर्नाविक सर्बिया के राश्रपती है Alexander Vusik नेक्स्ट कोशन नीती आयो के नई उपध्यक्ष कौन बने है सही answer है option D सुमन के बेरी नीती आयो के नई उपध्यक्ष बने है नीती आयो का full form है National Institution for Transforming India ये आपको याद रखना है इसकी स्थापना 1 जनवरी 2015 में हुई है मुख्याले इसका नई दिली में है अध्यक्ष है इसके नरेंदर मोदी और CEO है इसके अमिताब कांत ये आपको याद रखना है Next question है भारती वायू सेना के नए महानिदेशक कौन बने है सही answer है option A संजीव कपूर हम मैं आपको भारती वायू सेना यानि Indian Air Force के बारे में information देता है इसकी स्थापना 8 अक्तूबर 1932 में हुई है मुख्याले इसका नई देली में है वायू सेना दिवस हम 8 अक्तूबर को मनाते हैं वायू सेना के उप्रमुक है संदीप सिंग अगला question भारती थल सेना के नए उपाध्यक्ष कौन बने है सही answer है option A BS Raju यह आपको याद रखना है हमें आपको भारती थल सेना यानि इंडियन आर्मी के बार में इंफो में शिद देता हूँ इसकी स्थापना 1 अप्रेल 1895 में हुई है मुख्याले इसका नई देली में है थल सेना अध्यक्ष है मनोज पांडे भारती थल सेना दिवस हम 15 जनवरी को मनाते है अगला कोशन प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी के नई नीजी सचिफ कौन बने है सही answer है option B विवेक कुमार अगला कोशन ऑस्ट्रेलिया के नई प्रधान मंत्री कौन बने है सही answer है option B अंथनी अल्बनीज तो अंथनी अल्बनीज ऑस्ट्रेलिया के नई प्रधान मंत्री बने है अंथनी अल्बनीज ऑस्ट्रेलिया के 31 में प्रधान मंत्री बने है ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैन्बरा है ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा है डॉलर ये आपको याद रखना है अगला कोशन फ्रांस की नई महिला प्रधान मंतरी कौन बनी है सई आंसर है आप्शन C अलिजबित बॉन अलिजबित बॉन फ्रांस की 102 मी प्रधान मंतरी बनी है ये आपको याद रखना है अब फ्रांस देश के बार में जालते हैं फ्रांस यूरोप महादीवीप में इस्तित है फ्रांस की राज़धानी पेरिस है फ्रांस की मुद्रा है यूरोप ये आपको याद रखना है फ्रांस के राश्ट्रपती है Emmanuel Macron अगला कोशन संयुक्त अरब अमिरात UAE के नई राश्ट्रपती कौन बने है सई आंसर है शेक मुहमद बिन जायद अल नहायन UAE का फुल फॉम है United Nations Emirates हिंदी में से संयुक्त अरब अमिरात क्याते है UAE एशिया महादीवीप में स्थित एक देश है UAE की राश्दानी अबुदाभी है UAE की मुद्रा है UAE दिरहम अगला कोशन श्री लंका के नए प्रधान मंतरी कौन बने है सई आंसर है option B रानिल विक्रम सिंगे रानिल विक्रम सिंगे श्री लंका के 26 में प्रधान मंतरी बने है अब मैं आपको श्रीलंका के बारे में information देता हूँ श्रीलंका एशिया महादूइप में स्थित है श्रीलंका की राजदानी कलम्बो या श्री जैवर्धन पूरे कोटे है श्रीलंका की मुद्रा है रुपेया श्रीलंका के राश्रपती है गोतबाया राजपक से भारती शेयर बजाद बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है ऑप्शन भी SS मुंद्रा अब मैं आपको बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के बारे में information देता हूँ इसकी स्थापना 9 जुलाई 1875 में हुई है मुख्याले इसका मुंबई में है अध्यक्ष है इसके SS मुंद्रा और MD और CEO है आशीश कुमार चौहान ये भी आपको याद रखना है सहकारिता मंत्राले के नए सचिफ कौन बने है सही आंसर है ऑप्शन C ग्यानेश कुमार सहकारिता मंत्राले के बारे में जान लेते हैं केंद्री सहकारिता मंत्राले भारत सरकार के अधीन एक मंत्राले है जिसका गठन जुलाई 2021 में किया गया था और वर्तमान समय में अमिच शाह इसके प्रमुक मंत्री है नेक्स्ट कॉशन प्रधान मंतरी निरेंदर मोधी जी के नई सलाकार कौन बने हैं? काफी important question है सही answer है option B तरुन कपूर तो तरुन कपूर प्रधान मंतरी निरेंदर मोधी जी के नई सलाकार बने हैं Friends अगर आप Krunt Affairs पढ़ना चाते हैं तो हमारे Krunt Affairs के channel Krunt Affairs by Ravi पर विजिट कर सकते हैं इस channel का green color का logo होगा Friends यहां पर हम आपको daily Krunt Affairs काफी detail में पढ़ाते हैं और इसका PDF भी प्रोवाइड करवाते हैं तो जो भी Krunt Affairs पढ़ना चाते हैं हमारे इस channel को subscribe करें और bell icon को hit कर दें ताकि आपको मारे वीडियो का notification time to time मिलता रहें नेक्स्ट कोशन है भारती उद्योग परिसंग के नई अध्यक्ष कौन बने हैं सई आंसर है option A संजीव बजाच CII का full form है Confederation of Indian Industries भारती उद्योग परिसंग की स्थापना 1895 में होई है मुख्याले इसका नई देली में है अगला कोशन भारत की तीसरी सबसे बड़ी तेल शोधन और इंधन विपनन कमपनी हिंदुस्तान Petroleum Corporation Limited के नई अध्यक्ष और प्रबंद ने देशक कौन बने हैं सई आंसर है option A पुष्प कुमार जोशी HPCL का full form है हिंदुस्तान Petroleum Corporation Limited इसकी स्थापना 1974 में हुई है मुख्याले इसका मुंबई महाराष्ट में है अगला कोशन ओडियो स्ट्रीमिंग सेवा जीयो सावन के नई CEO कौन बने है सई आंसर है option A सहस मलहुतरा अगला कोशन Electronics और सूचना प्रद्योगी की मंतरा ले यानि Mighty के नई सचिफ कौन बने है काफी important कोशन है सई आंसर है option D Alkesh Kumar शर्मा Electronics और सूचना प्रद्योगी की मंतरी अश्वनी वैशनव है ये भी आपको याद रखना है next question Corbett Tiger Reserve उत्राखंड के नई निदेश कौन बने है सई आंसर है option D नरेश कुमार अगला कोशन शिवालिक Small Finance Bank के नई MD और CEO कौन बने है सई आंसर है option D अंचूल स्वामी शिवालिक Small Finance Bank की स्थापना 5 सितंबर 1998 में हुई है मुख्यालेश का उत्तर प्रदेश में है अगला कोशन Online FinTech Platform Indefi Technologies के नई सलाकार कौन बने है सई आंसर है option B रजनीश कुमार Indefi Technologies एक FinTech कमपनी है जो तकनीक की मदद से छोटे और मध्यम आकार के उद्मो SME को कर्ज देने का काम करती है और इसकी स्थापना 2015 में हुई है मुख्यालेश का गुरुग्राम हरियाना में है अगला कोशन जोस रामोस होटा किस देश के नए राश्ट्रपती बने है सई आंसर है option B पूर्वी तिमोर के पूर्वी तिमोर के बारे में जा लेते हैं पूर्वी तिमोर दक्षिन पूर्व एशिया में इस्तित एक देश है इसकी राजदानी दिली है मुद्रा है इसकी अमेरिकी जोलर नेक्स्ट कुशन इंफ्रस्रक्चर फर्म टाटा प्रोजेक्ट्स के नए एमडी और सीईओ कौन बने है सई आंसर है option C विनायक पाई टाटा गुरूप्स के बारे में जा लेते हैं इसकी स्थापना 1868 में हुई है मुख्याले इसका महराष्ट के मुंबई में है अध्यक्ष है इसके नटराजन चंदरशेक्रन संस्थापक है इसके जमशेजी टाटा अगला कोशन पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री कौन बने है काफी important question है सई आंसर है option A शहबाज शरीफ शहबाज शरीफ पाकिस्तान के 23 फे प्रधानमंत्री बने है पाकिस्तान के बारे में जा लेते हैं आरिफ अलवी ये भी आपको याद रखना है अगला कोशन तक्निकी कमपनी Infosys के MD और CEO कौन बने हैं सही आंसर है option C Salil Parekh Infosys के बारे में जा लेते हैं ये भारत की सबसे बड़ी IT कमपनी में से एक है इसकी स्थापना 7 जुलाई 1981 में हुई है मुख्याले इसका Bengaluru में है अध्यक्ष है इसके नंदन नीले कानी अगला कोशन एकिकरित दिली नगर निगम के नए आयुक्त कौन बने हैं सही आंसर है option A ग्यानेश भारती अगला कोशन उत्राखंड उच नयाले के नए मुख्य नयधीश कौन बने है सही आंसर है option B विपिन सांगी विपिन सांगी उत्राखंड उच नयाले के बार में मुख्य नयधीश बने है अगला कोशन Indigo Airlines के नए CEO कौन बने है सही आंसर है option A Peter Albers अब मैं आपको Indigo Airlines के बार में information देता हूँ Indigo भारत की Airlines company है इसकी स्थापना 2005 में हुई है मुख्याले इसका गुरुग्राम हरयाना में है chairman है इसके Venkat Ramani, Sumantran और CFO है इसके Gaurav Negi अगला कोशन Central Coal Field Limited CCL के नए निधेश कौन बने है सही आंसर है option A, Ram Babu Prasad CCL का full form है Central Coal Fields Limited इसकी स्थापना 1 November 1975 में हुई है मुख्याले इसका रांची जारखन पे है अगला कोशन त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री कौन बने है सही आंसर है option B, Manik Saha ये आपको याद रखना है Manik Saha त्रिपुरा के ग्यारवे मुख्यमंत्री बने है अगला कोशन भारती बहुराश्टी कंपनी Larson & Tubro L&T Limited के नए प्रबंद निदेशक और मुख्य कारेकारी कौन बने है सही आंसर है option D, S.N. सुब्रमन्यम Larson & Tubro की स्थापना 7 फरवरी 1946 में हुई है मुख्यालेस का मुंबई महराश्ट में है अगला कोशन ग्रामिन विद्यूती करन निदेशक के नए अध्यक्ष और प्रबंद निदेशक कौन बने है सही आंसर है option A, विवेक कुमार देवांगन REC Limited का फुल फॉर्म है Rural Electrification Corporation Limited इसके स्थापना 25 जुलाई 1969 में हुई है मुख्यालेस का नए देली में है next question विमानन कंपनी Air India के नए MD और CEO कौन बने है सही आंसर है option A, Campbell Wilson Air India के बार में इंफोमेशन लेते हैं friends इसके स्थापना 15 अक्तूबर 1932 में हुई है मुख्यालेस का नए देली में है अध्यक्षाइस के नटराजन चंदरशेकरन अगला question सैने अभियान के नए महानी देशक कौन बने है सही आंसर है option A, Manoj कुमार कटियार DGMO का फुल फॉर्म है Director General of Military Operations next question Ivory Coast के प्रधान मंत्री कौन बने है सही आंसर है option A, Patrick Achi Ivory Coast के बार में information लेते हैं friends Ivory Coast पश्चम अफ्रीका के दक्षिनी तडपरस्थित एक देश है Ivory Coast की राजदानी यामो सुक्रो है Ivory Coast की मुद्रा है पश्चमी अफ्रीकी CFA Frank Ivory Coast के राश्टर पती है अला सेन उटारा next question भारत के नए प्रधान व्यग्यानिक सलाकार कौन बने है सही आंसर है option D अजे कुमार सूद या आपको याद रखना है अटला question राश्टरी अनुसूची जाती आयो के अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है option A विजे सांपला NCSC का फुल फॉम है National Commission for Schedule Cast इसकी स्थापना 19 फरवरी 2004 में हुई है मुख्याले इसका नई देली में है अध्यक्ष है इसके विजे सांपला next question भारती भूव एग्यानिक सर्वेक्षन के नए महानिदेशक कौन बने है सही आंसर है option A Dr. S. Raju Geological Survey of India की स्थापना फरेंड्स 4 मार्च 1851 में हुई है मुख्याले इसका पस्चिम बंगाल के कौलकत्ता में है next question अंतराश्री क्रिकेट परिशत ICC के नए महा प्रबंदक कौन बने है सही आंसर है option B Wasim Khan ICC का फुल फर्म है International Cricket Council हिंदी में से अंतराश्री क्रिकेट परिशत कहते है इसकी स्थापना 15 जून 1909 में हुई है मुख्याले इसका दुबई सहियुक्त अरब अमीरात में है अध्यक्ष है इसके Greg Barclay जो की New Zealand देश के है next question भारती थल सेना के नए प्रमुख कौन बने है सही आंसर है option B Manoj Pande यह आपको याद रखना है थल सेना के बारे में अब आपको information देता हूँ जिसे Indian Army कहते है इसकी स्थापना 1 April 1895 में हुई है मुख्याले इसका नई देली में है भारती थल सेना दिवस हम 15 January को मनाते है अगला question भारत के G20 में नए मुख्य समनवे कौन बने है सही आंसर है option A हर्षवर्धन श्रिंगला वर्ष 2023 में G20 शिकर समेलन भारत में आयोजित किया जाएगा यह आपको याद रखना है G20 को हम group of 20 कहते है G20 उननिस देश और यूरोपियन संग का समू है यह आपको याद रखना है और इसकी स्थापना 26 सितंबर 1999 में हुई है भारत G20 का हिस्सा है यह आपको याद रखना है अगला question भारती दलहन और अनाज संग के नए अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है option A इसका मुख्याले मुंबई महराश्र में है अगला question राश्री अल्प संग्यक आयोग के अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है option A इकबाल सिंग लालपुरा राश्री अल्प संग्यक आयोग की स्थापना 17 मई 1993 में हुई है मुख्याले इसका नई देली में है अब संग्यक मामलो के मंतरी है मुक्तार अबास नक्वी next question फिलिपीन्स के नई राश्रपती कौन बने है सही आंसर है option A फर्डिनाट मार्कोस जूनियर अगला question केंदरिय माध्य में एक शिक्षा बोर्ड CBSE के नई अध्यक्ष कौन बने है काफी important question है सही आंसर है option C निधी चिपबर तो निधी चिपबर CBSE के नई अध्यक्ष बने है CBSE का फिलफोर्म है Central Board of Secondary Education हिंदी में से केंदरिय माध्य में एक शिक्षा बोर्ड कहते है इसकी स्थापना 2 जुलाई 1929 में हुई है मुख्यालेस का नई देली में है अध्यक्ष हैस के निधी चिपबर Next question Hong Kong के नई मुख्य कारे कारी कौन बने है सही आंसर है option B John Lee Hong Kong के बारे में जानते हैं Hong Kong Asia महदीप में स्थित है इसकी राजदानी Hong Kong है मुद्रा है Hong Kong डोलर Next question करनाटर की नई मुख्य सचिव कौन बने है सही आंसर है option A Vandita Sharma Next question E-commerce उधम JSW One Platforms के नई CEO कौन बने है सही आंसर है option D Gaurav Sachdeva GSW Group GSW Samu एक भारती बहुराश्री कमपनी है और ये O.P. Jindal Samu का हिस्सा है ये आपको पता होना चाहिए इसकी स्थापना 1982 में हुई है मुख्याले इसका मुंबई महाराष्ट में है संस्थापक है इसके सर्जन जिंदल Next question White House अमेरिका की पहली अर्श्वेत और LGBTQ महिला प्रेस सचिव कौन बने है सई आंसर है Option D Karine Jean Pire अगला question France के फिर से राष्ट्रपती कौन बने है सई आंसर है Option A Emmanuel Macron अब मैं आपको France देश के बारे information देता हूँ France Europe महादूइप में इस्तित है France की राजधानी Paris है France की मुद्रा है Euro France के प्रधानमंत्री है Jean Cost Takes यह आपको याद रखना है अगला question है संग लोग सेवायोग UPSC के नई अध्यक्ष कौन बने है सई आंसर है Option A Dr. Manoj Soni UPSC का फुल फॉर्म है Union Public Service Commission Hindi में इसे संग लोग सेवायोग कहते है इसकी स्थापना 1 अक्तुबर 1926 में हुई है मुख्याले इसका नई देली में है अध्यक्षाइस के Dr. Manoj Soni यह आपको याद रखना है Friends अगर आप Krunt Affairs पढ़ना चाते है तो हमारे Krunt Affairs के चैनल Krunt Affairs by Ravi पर विजिट कर सकते है इस चैनल का Green Color का Logo होगा यहाँ पर हम आपको डेली Krunt Affairs काफी डिटेल में पढ़ाते है और इसका PDF भी प्रोवाइड करवाते है तो जो भी Krunt Affairs पढ़ना चाते है हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को हिट कर दें अगला कोशन डेली के नए मुख्य सचिव कौन बने है सही आंसर है पुड़ुचेरी भारत का एक केंदर शासित प्रदेश है इसकी स्थापना 1 नमंबर 1954 में हुई है पुड़ुचेरी की राजधानी पुड़ुचेरी है पुड़ुचेरी के मुख्य मंत्री है एन रंग सामी अगला कोशन प्रॉक्टर एंड गेंबल इंडिया P&G इंडिया के नए CEO कौन बने है सही आंसर है आप्शन A L.V. वैदनाथन P&G यानि प्रॉक्टर एंड गेंबल एक अमेरिकी बहुराश्री उपभोगता वस्तू कंपनी है इसके स्थापना 31 अक्तूबर 1837 में हुई है मुख्यालेस का अमेरिका में है अगला कोशन वैश्विक प्रदियोग की कंपनी विप्रो ने किसे भारत का नया देश प्रमुख नियूक्त किया है सही आंसर है आप्शन C सत्य इश्वरन विप्रो लिमिटेड भारत की तीसरी सबसे बड़ी कंपनी है इसके स्थापना 29 दिसंबर 1945 में हुई है मुख्यालेस का बेंगलूरू करनाटक में है नेक्स्ट कोशन भारती विग्यापन मानक परिशद ASCI की नई CEO कौन बनी है सही आंसर है आप्शन A मनीशा कपूर ASCI का फुल फॉर्म है Advertising Standards Council of India भारती विग्यापन मानक परिशद भारत में विग्यापन उद्यो का एक स्वैचिक सब नियामक संगठर है इसकी स्थापना 1985 में हुई है मुख्यालेस का मुंबई महाराष्ट में है अध्यक्ष है इसके सुभाष कामठ अगला कोशन गोवा के नए पुलिस महानिदेशक यानि DGP कौन बने है सई आंसर है आप्शन C जस्पाल सिंग गोवा के बार में जान लेते हैं गोवा की स्थापना 30 मई 1987 में हुई है गोवा की राजधानी पंजी है गोवा के मुख्य मंतरी है प्रमोज सावंद जोकी BGP पार्टी से है गोवा के गवर्नर है P.S. श्रीधरन पिले नेक्स्ट कोशन स्लोवेनिया के नए प्रधान मंतरी कौन बने है सई आंसर है आप्शन C Robert Golov Slovenia के बारे में जान लेते हैं Slovenia Europe महादूइप में स्थित है Slovenia की राजधानी जूबलजाना है Slovenia की मुद्रा है Euro ये आपको याद रखना है नेक्स्ट कोशन Australia पुरुष क्रिकेट टीम के नए मुख्य कोच कौन बने है सई आंसर है Option A Andrew McDonald's UNHRC ने मानव अधिकारों और जलवाईव परिवर्तन के लिए दुनिया का पहला सफतंत्र विशेशगे किसे निउक्त किया है सई आंसर है Option A Dr. Ian Frye को UNHRC का फल्फुम है United Nations Human Rights Council इसकी स्थापना 15 मार्च 2006 में हुई है मुख्याले इसका जेनेवा स्विजलेंड में है Next Question राष्ट्री रक्षा अकादमी NDA के नए कमांडन कौन बने है सई आंसर है Option A Ajay Coacher NDA की स्थापना Friends 7 December 1954 में हुई है मुख्याले इसका पूने महाराष्ट में है मोटो है इसका सेवा पर्मो धर्म Next Question शेंगाई सहयोग संगटन SEO के नए महा सचिफ कौन बने है काफी important Question है सई आंसर है Option C जांग मिंग Next Question भारत के नए विदेश सचिफ कौन बने है सई आंसर है Option C विने मोहन कुवात्रा यह आपको याद रखना है Next Question टाटा संस के अध्यक्ष कौन बने है सई आंसर है Option B N. चंदरशेखरन टाटा संस प्राइवेट लिमिटेड की स्थापना 1868 में हुई है मुख्यालेस का मुंबई में है अगला Question Future Generally India Life Insurance के नए M.D. और CEO कौन बने है सई आंसर है Option A Bruce D. Broiz Future Generally India Life Insurance की स्थापना 2000 में हुई है मुख्यालेस का मुंबई महाराष्ट में Next Question Digit Insurance की नए M.D. और CEO कौन बनी है सई आंसर है Option D Jasleen Kohli यह आपको याद रखना है अगला Question सई उक्त राष्ट ने युद्ध शोने उच्छन प्रतिबधताओं पर उच्छ स्तरिय विशेशक के समूँ में किस भारतिय को न्युक्त किया है सई आंसर है Option A अरुनाभा घोशको अगला Question UNICEF के युवा बोर्ड के नए सह अध्यक्ष कौन बने है सई आंसर है Option D अश्विन याड़ी यह आपको याद रखना है अगला Question भारतिय मूल की किस महिला नौसैनिक को अमेरिका की उपर आश्रपती कमला हैरिस के कारे-कारी सचिव और रक्षा सलाकार के रूप में न्युक्त किया गया है सई आंसर है Option A शांती से ठीको अगला Question रक्षा मंत्राले में नए सलाकार कौन बने है सई आंसर है Option A विनोजी खंडारे Next Question देश की सबसे बड़ी कार निर्माता कंपनी मारूती सुजुकी इंडिया के नए M.D. और CEO कौन बने है सई आंसर है Option A हिसाशी ताके युक्ची को मारूती सुजुकी इंडिया की स्थापना 1982 में हुई है मुख्याले इसका नए देली में है Next Question उत्तर प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने है सई आंसर है Option D योगी अधित्यनाथ योगी अधित्यनाथ उत्तर प्रदेश के 22 में मुख्यमंत्री बने है ये आपको याद रखना है अगला Question तुर्कमेनिस्तान के नए राश्रपती कौन बने है सई आंसर है Option A सरदार बर्दी मुहम्दव तुर्कमेनिस्तान के बारे में जा लेते है तुर्कमेनिस्तान की राजधानी अगला Question चिली के सबसे युवा राश्रपती कौन बने है सई आंसर है Option A गैब्रियल बॉरिक चिली के बारे में जा लेते है चिली की राजधानी सेंटियागो है चिली की मुद्र है पेसो ये आपको याद रखना है Next Question भारती प्रतिबूती और विनिमे बोर्ड यानि सेबी की नई अध्यक्ष कौन बनी है सई आंसर है Option D माधवी पुरी बुच सेबी का फुल फॉर्म है फ्रेंट्स Securities and Exchange Board of India हिंदी में से भारती प्रतिबूती और विनिमे बोर्ड कहते है इसकी स्थापना 12 April 1922 में हुई है मुख्याले इसका मुंबई में है अध्यक्ष है इसकी माधवी पुरी बुच अकला Question केंदर सरकार द्वारा सेमी कौन इंडिया के लिए एक सलाकार समीती का गठन किया गया है इस समीती के अध्यक्ष कौन बनेंगे सई आंसर है Option A अश्वनी व्याशनव जो की केंदरी रेल और सूजनप्रतियोगी की मंतरी है Next Question सेना प्रशिक्षन केंदर के नए प्रमुक कौन बने है सई आंसर है Option B SS महल Army Training Command की स्थापना 1991 में हुई है मुख्याले इसका शिमला में है यह आपको याद रखना है अगला कोशन रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और CEO कौन बने है सई आंसर है Option A वी के त्रिपाथी Next Question अंतराश्री श्रम संगटन ILO के नए महानी देश्यक कौन बने है सई आंसर है Option A Gilbert F. Hongbo यह आपको याद रखना है महानी देश्यक है इसके Gilbert F. Hongbo Next Question Financial Action Task Force FATF के नए अध्यक्ष कौन बने है सई आंसर है Option C T. Rajakumar FATF की स्थापना फ्रेंट्स 1989 में हुई है मुख्याले इसका पैरिस फ्रांस में है Next Question भारती वायू से नए अकादमी I.A.F.A के नए कमांडेंट कौन बने है सई आंसर है Option C B. चंदर शेखर भारती वायू से ना कादमी भारती वायू से ना का प्रमुक प्रशिक्षन के इंदर है इसके स्थापना 1969 में हुई है मुख्याले इसका हैदरबाद तेलंगाना में है Next Question दूर संचार विवाद निप्तान और अपीलियत नयाईधी करन T.D.S.E.T. के नए अध्यक्ष कौन बने है सई आंसर है Option A D.N. Patel T.D.S.E.T. का फुल फॉर्म है टेलिकॉम, डेस्प्यूट, सेटल्मेंट अपीलियत ट्रिबिनल इसकी स्थापना 2000 में होई है मुख्याल ये इसका नए देली में है Next Question विमानन कंपनी जेट एरवेस के नए CEO कौन बने है सई आंसर है Option A संजीव कपूर Next Question वायू सेना की पस्चमी कमान के नए कमांडिंग इनचीफ कौन बने है सई आंसर है Option D श्री कुमार प्रभाकरन Next Question LIC Mutual Fund के नए MD और CEO कौन बने है सई आंसर है Option C T.S. Ram Krishnan अगला Question अमेरिका सुप्रीम कोट की पहली अर्श्वेत महिला जज कौन बनी है सई आंसर है Option C केतन जी ब्राउन जेक्सन अगला Question उत्राखंड के मुख्यमंत्री कौन बने है सई आंसर है Option A पुषकर सिंग धामी पुषकर सिंग धामी उत्राखंड के गयार में मुख्यमंत्री बने है Next Question Institute of Chartered Accountants of India के नए अध्यक्ष कौन बने है सई आंसर है Option A देवाशीश मित्रा ICAI का फुल फुर्म है Institute of Chartered Accountants of India इसकी स्थापना 1 जुलाई 1949 में हुई है मुख्याले इसका नए देली में है अध्यक्ष हैसके देवाशीश मित्रा सची में हैसके जैकुमार बत्रा Next Question अंतराश्री अलंपिक समिती IOC Athlete I.O. की नई अध्यक्ष कौन बनी है सई आंसर है Option B Emma Taro Next Question होंडू रास की पहली महिला राश्ट्रपती कौन बनी है सई आंसर है Option D Shiyomara Castro Next Question कजाखस्तान के नए प्रधानमंत्री कौन बने है सई आंसर है Option A Ali Khan Smilov कजाखस्तान के बारे में इंफर्मिशन लेते है कजाखस्तान की राजधानी नूर सुल्तान है कजाखस्तान की मुद्रा है कजाखस्तान तेगे Next Question पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन बनी है सई आंसर है Option C Aisha Malik Next Question पेट्रोलियम निरियातक देशों के संगठन OPEC के नए महासचिफ कौन बने है सई आंसर है Option B हैथम अल खिस Next Question भारती भुगतान परिशत के अध्यक्ष कौन बने है सई आंसर है Option A विश्वास पटेल और PCI की स्थापना फ्रेंट्स 2008 में होई है मुख्यालेस का मुंबई महाराष्ट्र में है Next Question वन अनुसंधान संस्थान FRI की नए निदेशक कौन बने है सई आंसर है Option C रेनू सिंग Next Question देली मेट्रो रेल कॉर्परेशन के नए प्रबंद निदेशक कौन बने है सई आंसर है Option A विकास कुमार देली मेट्रो रेल कॉर्परेशन की स्थापना 24 दिसंबर 2002 में हुई है मुख्यालेस का नए देली में है Next Question गोवा विधान सभा के नए अध्यक्ष कौन बने है सई आंसर है Option C रमेश तावड कर Next Question अंडमान और निकोवार्द वीप के नए पुलिस महानिदेशक कौन बने है सई आंसर है Option A नीरज ठाकोर Next Question भारती वानिजे एवं उद्योग मंडल एसो केम के नए अध्यक्ष कौन बने है सई आंसर है Option D सुमंत सेना एसो केम का फुल फॉर्म है Associated Chambers of Commerce and Industry of India इसकी स्थापना 1920 में हुई है मुख्याले इसका नए देली में है Next Question Broadcast Audience Research Council इंडिया भार्ग इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने है सई आंसर है Option B शेशी सिनह भार्ग का फॉल फॉर्म है Broadcast Audience Research Council इसकी स्थापना 2010 में हुई है मुख्याले इसका मुंबई महाराष्ट में है अध्यक्ष है इसके शेशी सिनह और CEO है नकुल चोपडा Next Question गोवा राज्ये के मुख्यमंत्री कौन बने है सई आंसर है Option C प्रमोज सावंद अगला Question Flipkart Health Plus के नए CEO कौन बने है सई आंसर है Option C प्रशान जावेरी Next Question है Tata Consultancy Services के नए MD और CEO कौन बने है सई आंसर है Option D राजेश गोपीनाथन Next Question मनीपूर के मुख्यमंत्री कौन बने है सई आंसर है Option A अगला Question बजाज आलियांस जनल इंशोरेंस के MD और CEO कौन बने है सई आंसर है Option D तपन सिंगेल और इसकी स्थाबना Friends 2001 में हुई है मुख्याले इसका पूने महाराष्ट में है Friends अगर आप Krunt Affairs पढ़ना चाते हैं तो हमारे Krunt Affairs के चैनल Krunt Affairs by Ravi पर विजट कर सकते हैं इस चैनल का Green Color का Logo होगा यहां पर हम आपको Daily Krunt Affairs काफी डिटेल में पढ़ाते हैं और इसका PDF भी प्रोवाइड करवाते हैं तो जो भी Krunt Affairs पढ़ना चाते हैं हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को हिट कर दें Next question पंजाब के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं सही आंसर है Option A भगवन्त मान जो की आमादमी पार्टी से हैं अगला कोशन Air India के नए अध्यक्ष कौन बने हैं सही आंसर है Option B नटराजन चंदरशेकरन Next question Oil India Limited के नए चेर्मेन और प्रबंद निदेशक कौन बने हैं सही आंसर है Option B रंजीत रत Oil India Limited की स्थापना 18 फरवरी 1959 में हुई है मुख्याले इसका नौईडा उत्तरप्रदेश में Next question Colgate Pamoliv India Limited की नए M.D. और CEO कौन बने है सही आंसर है Option C Prabha Narasimhan Colgate Pamoliv की स्थापना 1806 में हुई है मुख्याले इसका New York अमेरिका में है अगला question भारती वीमा नियमक और विकास प्राधी करण के नए अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है Option A देवाशीश पांडा IRDA का फलपोम है Insurance Regulatory and Development Authority इसकी स्थापना 1999 में हुई है मुख्याले इसका हैत्राबाद तेलंगाना में है अगला question उत्राखन Congress के नए प्रदेश अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है Option A Karan Mahara Next question राश्री वित्य रिपोर्टिंग प्राधी करण NFRA के नए अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है अक्तूबर 2018 में हुई है Next question राश्री मुलांकन और प्रत्यायन परिशद की कारे-कारी स्वमिती के नए अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है Option D भूशन पतवर्धन अगला question राश्री E-Governance Division के नए CEO कौन बने है सही आंसर है Option A अभिशेक सिंग हिंदुस्तान Unilever Limited के नए गैर कारे-कारी अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है Option C नितिन परांजबे Next question भारती उद्योगी के विकास बैंक IDBI के MD और CEO कौन बने है सही आंसर है Option D राकेश शर्मा IDBI का फुल फॉर्म है Industrial Development Bank of India इसका मुख्याले मुंबई महाराष्ट में है Next question प्रधानमंत्री आर्थिक सलाकार परिशत के नए पून कालिक सदस से कौन बने है सही आंसर है Option C संजीव सान्याल अगला कोशन Honda Cars इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है Option B अगला कोशन महाराष्ट के नए पुलिस महा निदेशक कौन बने है सही आंसर है Option B रजनीश सेट आर्थिक विकास संस्थान के नए निदेशक कौन बने है सही आंसर है Option A चेतन घाटे भारती सेना के नए डिप्टी चीफ आफ आर्मी स्टाफ कौन बने है सही आंसर है Option C चनीरा बंसी पौनपपा अगला कोशन आंधर प्रदेश लोग सेवा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है Option D गौतम सवांग Next कोशन भारत के पहले राष्ट्री समुद्री सुरक्षा समन्वेक NMSC कौन बने है सही आंसर है Option A जी अशोक कुमार अगला कोशन भारती रिजर्ब बंक के केंदरी बोर्ड के नए निदेशक कौन बने है सही आंसर है Option C संजे मलहोत्रा अगला कोशन गुरुग्राम की पहली महिला पुलिस कमिशनर कौन बनी है सही आंसर है Option C कला रामचंदरन अगला कोशन आंदरप्रदेश के नए पुलिस महा निदेशक कौन बने है सही आंसर है Option A राजेंद्रनाथ रेड़ी अगला कोशन है भारती टेबल टैनिस महा संग प्रशंसकों की समिती की नई अध्यक्ष कौन बनी है सही आंसर है Option A गीता मित्तल नेक्स्ट कोशन मदरास उचे नियाले के नए मुख्य नैधिश कौन बने है सही आंसर है Option C मुनीश्वरनात बंडारी अगला कोशन हमारा करमचारी चाहियान योग SSC के नई अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है Option D S किशोर SSC का फुल फॉरमें फ्रेंट्स स्टाफ सेलेक्शन कमिशन इसकी स्थापना 4 नवंबर 1975 में हुई है मुख्याले इसका नई देली में है अगला कोशन वित्तिय सेवा विवाग DFS के नई सचिव कौन बने है सही आंसर है Option A Sanjay Malhotra अगला कोशन फृषी एवं किसान कल्यान विवाग में नई कृषी सचिव यानि Agriculture Secretary कौन बने है सही आंसर है Option B Manhoj Ahuja Next कोशन दवा निर्माता कमपनी फाइजर इंडिया के नई अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है Option A प्रदीप शा Next कोशन विक्रम सारा भाई अंतरिक्ष केंद्र के नई निदेशक कौन बने है सही आंसर है Option B Dr. Unni Krishna Nair VSSC की स्थापना फ्रेंड्स 21 नवंबर 1963 में हुई है मुख्याले इसका तिरुवंत पुरम केरल में है Next कोशन जोहला लहरू विश्व विद्याले की पहली महिला कुलपती यानि वाइस चांसलर कौन बने है सही आंसर है Option C शांती श्री धुली पुड़ी ये आपको याद रखना है Next कोशन विश्व विद्याले अनुदान आयोग UGC के नई अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है Option C M. जगदीश कुमार UGC का फुल फॉर्म है University Grants Commission इसकी स्थापना 1956 में हुई है मुख्याले इसका नई देली में है अगला कोशन भारती दिवाला एवं रिन शोधन अक्षमता बोड के नई अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है Option D रवी मित्तल Next question भारत की नई लेखा महा नियंत्रक कौन बने है सही आंसर है Option A सोनाली सेंग DRDO की रक्षा अनुसंधान और विकास प्रयोग शला DRDL के नई निदेशक कौन बने है सही आंसर है Option D श्री निवास मूर्ती DRDL की स्थापना 1961 में हुई है मुख्यालेसका है ध्रबाद में है अगला कोशन राश्री इलेक्ट्रोनिक की एवं सूचना टेकनोलोजी संस्थान नाइलेट के नई महानिदेशक कौन बने है सही आंसर है Option A मदन मोहन त्रिपाठी नेक्स्ट कोशन थल सेना के उत्री कमान के नई कमांडिंग इन चीफ कौन निउक्थ हुए है सही आंसर है Option D उपेंद्र दुविवेदी नेक्स्ट कोशन भारत के नई मुख्य आर्थिक सलाकार कौन बने है सही आंसर है Option D डॉक्टर वी अनन्त नागेश्वरन हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्परेशन लिमिटेड के नई अध्यक्ष और प्रवंद निदेशक कौन बने है सही आंसर है Option B पुष्प कुमार जोशी अगला कोशन है Prevention of Money Laundering Act PMLA निरनायक प्राधिकरन के नई अध्यक्ष कोन निदेशक हुए है सही आंसर है Option A विनोदा अनन्त जा अगला कोशन Bombay Industries Association के नई अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है Option A नेविल सांग वी अगला कोशन राश्री राजमार्क एंड इंफ्रस्रक्चर विकास निगम लिमिटेड के नई प्रबंदेशक कौन बने है सही आंसर है Option B चंचल कुमार अगला कोशन भारतिय रिजर्ब बैंक ने किसे यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक का अध्यक्ष निउक्थ किया है सही आंसर है Option A विनोध राएको अगला कोशन भारतिय किसान उर्वरक सहकारी यानि इफको के नई अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है Option B दिलीप संघानी अगला कोशन है एर इंडिया लिमिटेड के नई अध्यक्ष और प्रबंद निदेशक कौन बने है सही आंसर है Option A विक्रम देव दत अगला कोशन हमारा परिधान निर्याद समवर्धन परिशद के नई अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है Option A नरेंद्र कुमार गोईंका नेक्स्ट कोशन मुंबई के नो सेना डोकियाड के एड्मिरल अध्यक्ष कौन युक्ष हुए है सही आंसर है Option D केपी अर्विंदन अगला कोशन हमारा भारती एतिहासिक अनुसंधान परिशद के नई अध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है Option D रगुवेंद्र तवर नेक्स्ट कोशन पॉल कॉलिंग वुड किस देश की क्रिकेट टीम के मुखे कोच बने है सही आंसर है Option B इंगलेंड देश की टीम के नेक्स्ट कोशन ह. एंटोनियो कोस्टा किस देश के फिर से प्रधानमंत्री चुने गए है सही आंसर है Option A पॉर्टगाल देश के पॉर्टगाल के बारे में इंफोर्मेशन लेते हैं पॉर्टगाल की राजधानी लिस्पन है पॉर्टगाल की मुद्रा है यूरो ये आपको याद रखना है अगला कॉशन सर्जियों मतारेला किस देश के फिर से राश्ट्रपती बने है सही आंसर है Option C इटली देश के इटली के बारे में इंफोर्मेशन लेते हैं इटली की राजधानी रोम है इटली की मुद्रा है यूरो नेक्स्ट कॉशन बारबाडोस की फिर से प्रधान मंत्री कौन बनी है सही आंसर है Option A अमोर मोटली बारबाडोस के बारे में इंफोर्मेशन लेते हैं फ्रेंस बारबाडोस उत्तर अमेरिका महादीप में इस्तित है बारबाडोस की राजधानी ब्रिज्टन है बारबाडोस की मुद्रा है बारबाडोस डॉलर बारबाड़स के राष्ट्रपती है डेम सेंट्र मेसन यह आपको याद रखना है नेक्स्ट कॉशन यूरोपीय संग संसद की नई अध्यक्ष कौन बनी है सही आंसर है option B Roberta Metzola Next question Nikara Guga के नई राष्ट्रपती कौन बने है सही आंसर है option B Joss Daniel Ortega Nikara Guga के बार में information लेते है friends Nikara Guga की राजधानी माना Guga है Nikara Guga की मुद्रा है Nikara Guga का डोबा ये आपको याद रखना है Next question Netherlands के चोथी बार प्रधानमंत्री कौन बने है सही आंसर है option B Mark Rat अगला कोशन अंतराश्ट्री मुद्रा कोश के नए मुख अर्थ शास्तरी कौन बने है सही आंसर है option B Pierre A. Oliver Gorinches IMF के बारे में जानते है friends इसका फुल फॉम है International Monetary Fund मुख्याले इसका वशिंग्टन DC USA में है अध्यक्ष है इसके Crystalina Georgieva Next question Asia of Sarachana Nives Bank के नए उपाध्यक्ष कौन बने है सही आंसर है option D Urijit Patel Next question भारती मूल के किस व्यक्ति को Chambers of Commerce द्वारा US-India Business Council का नए अध्यक्ष बनाया गया है सही आंसर है option D Atul Keshap को Next question बारबा डोज में भारत के नए उचा युक्थ कौन युक्थ होए है सही आंसर है option C S. Balchandran यह आपको याद रखना है Next question है सही उक्थ राष्ट निशस्त्रिकरण समेलन के लिए भारत के स्थाई प्रतिनिधी को नए उक्थ होए है सही आंसर है option B Anupam Ray Next question Asian cricket परिशयत के अध्यक्ष कोन बने है सही आंसर है option C Jaisa Asia cricket परिशयत की स्थापना 19 सितंबर 1983 में होई है मुख्याले इसका कॉलंबो शिरलंका में है Next question भारतिय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानि इसरो के नए अध्यक्ष कोन बने है सही आंसर है option B S. Somnath इसरो के बारे में जान लेते हैं friends इसका full form है Indian Space Research Organization हिंदी में से भारतिय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन कहते है इसका मुख्याले बेंगलूरू करनाटक में है और इसकी स्थापना 15 अगस्ट 1969 में हुई है अगला question प्रधान मंतरी सुरक्षा चूक मामले की जान समीती की अध्यक्ष कौन बनी है सही answer है option A इंदू मलहोत्रा next question IIT मदरास के नए निदेशक कौन बने है सही answer है option C प्रोफेसर B काम कोटी next question असम राइफल्स उत्तर के 20 महा निरिक्षक कौन बने है सही answer है option A विकास लखेरा मेजर जनरल विकास लखेरा ने असम राइफल्स उत्तर के 20 महा निरिक्षक का पदभार संभाला है या आपको याद रखना है next question केरल राजे चल्चित्र अकादमी का अध्यक्ष किसे बनाया गया है सही answer है option B रंजीत बाल कृष्षन एकला कृष्षन कृष्षी लागत और मुल्ले आयोग के फिर से अध्यक्ष कौन बने है सही answer है option C विजे पॉल शर्मा अगला कोष्षन है मारा सुरक्षा परिशत की आंतकवाद निरोधी समिती के नई अध्यक्ष कौन बने है सही answer है option B TS तिरुमूर्ती भारतीय रिजर्ब बैंक के नए कारेकारी निदेशक कौन युक्ष हुए है सही answer है option C उपयुक्ष दोनों यानि दीपक कुमार और अजे कुमार चोधरी अगला कोष्षन राश्ट्री स्वच गंगा मिशिन के नए महा निदेशक कौन बने है सही answer है option A जी अशोक कुमार अगला कोष्षन भारत के नए इस पाद सचिव कौन युक्ष हुए है सही answer है option A संजय कुमार सिंग नेक्स्ट कोष्षन भारतीय तटरक्षक का नया महा निदेशक किसे निदेशक किया गया है सही answer है option D विरेंदर सिंग पठानिया को विरेंदर सिंग पठानिया भारतीय तटरक्षक के 24 महा निदेशक बने है यह आपको याद रखना है अगला कोष्षन बिहार के नए मुख्य सचिव कौन बने है सही answer है option B आमिर सुभानी अगला कोष्षन भारतीय कॉर्परेट मामलों के संस्थान के नए महा निदेशक और मुख्य कारिकारी अधिकारी कौन बने है सही answer है option B प्रवीन कुमार नेक्स्ट कोष्षन उत्तर प्रदेश के नए मुख्य सचिव कौन बने है सही answer है option B दुर्गा शंकर मिश्र अगला कोष्षन है अंतर राश्री दूर संचार संग प्रबंदन परिश्यत समीती की नई उपाध्यक्ष कौन बने है सही answer है option C अप्राजीता शर्मा और इसकी स्थापना फ्रेंड 17 मई 1865 में हुई है मुख्याले इसका जेनेवा स्विजेलेंड में है नेक्स्ट कोष्षन हंगरी के प्रधानमंतरी कौन बने है सही answer है option B विक्टर और्बन हंगरी के बारे में जाल लेते हैं हंगरी की राजधानी बुड़ापेस्ट है हंगरी की मुद्रा है फॉरिंट ये आपको याद रखना है अगला कोष्षन अफगानिस्तान क्रिकेट टीम के नए मुख्य कोच कौन बने है सही answer है option C ग्राहम थौर्प अगला कोष्षन दुनिया की सबसे बड़ी एक्स्प्रेस परिवहन और E-Commerce कंपनी FedEx के नए CEO कौन बने है सही answer है option D राज सुब्रमन्यम नेक्स्ट कोष्षन माल्टा के प्रधानमंत्री कौन बने है सही answer है option A रॉबर्ट अबेला ये आपको याद रखना है हमारा आखरी कोष्षन है अंतराश्री रबड अध्यन समू के नए अध्यक्ष कौन बने है सही answer है option A के अन रागवन ये आपको याद रखना है तो friends ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको राश्री और अंतराश्री नुक्ती काफी detail में पढ़ा दिया आशा करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी वीडियो का content और quality अच्छे लगी है तो इसे like जरूर करें अपने friends का share करें और अपना feedback हमारे comment box में जरूर दें तो चलिए अब आपसे मुलकात होगी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए thank you and wish you all the best